नमस्ते भारत, आप सभी लोगों के बीच में एक बार फिर से मैं उपस्थित हो गई हूँ। तो निवेदन सबसे पहले मेरा वही कि प्लीज आप सब लोग इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अंत तक देखिएगा, शेयर कीजिएगा और साथ के साथ मेरे यानी आपके अपने चैनल mamta Painuly kale uvach को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्लीज जरूर हिट कर दीजिएगा, ताकि जब भी मैं लाइव आऊँ, कोई रील या वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को तुरंत से मिल जाए। तो चलिए आज फिर से बात करते हैं आपके मेरे favourite subject mister Arvind Kejriwal, जो once upon a time Delhi का मालिक खुद को समझा करते थे, लेकिन इस वक्त डर के मारे उनकी हालत खराब है, घिघी बंधी हुई है, क्योंकि उनके पैरों के नीचे से कल जबरदस्त तरीके से जमीन खिसका करके मिस्टर कैलाश गहलोत छोड़ करके जा चुके इनकी सरकार और इनकी पार्टी दोनों। परिवहन मंत्री जी ने कल अपना त्यागपत्र दे दिया और उससे इनकी पूरी पार्टी में बहुत ही भय का, डर का माहौल है। लेकिन ये तो सिर्फ ट्रेलर है, पिक्चर अभी बाकी है मिस्टर केजरीवाल। अब ये खबर निकल करके आ रही है कि अभी इन्होंने तो रास्ता खोला है मिस्टर गहलोत ने, पर अब ऑलमोस्ट 12 और इनके दिग्गज नेता, विधायक, कुछ मंत्री इनको छोड़ करके रफू चक्कर होने की तैयारी में हैं। और ये जो खबर है उसको मेरे ही चैनल पर एक बहुत ही महत्वपूर्ण व्यक्ति ने बता-, बताया था और वही खबर आज आप लोगों के बीच में मैं ला रही हूं। देखिए, कैलाश गहलोत जी के त्यागपत्र से एक बात तो साफ हो गई कि जो उन्होंने बोला था वो सही था। मैं बात कर रही हूँ मिस्टर मुनीश रायजादा की, जिन्होंने भारतीय लिबरल पार्टी बनाई है और अरविंद केजरीवाल के खिलाफ दिल्ली विधानसभा से चुनाव लड़ने की उन्होंने ताल भी ठोक दी है। अभी कुछ दिन पहले वो मेरे चैनल पर लाइव थे और उन्होंने तब ये बोला था कि आम आदमी पार्टी से पूरे 2 दर्जन यानी 12 जो नेता विधायक हैं वो हमारे संपर्क में हैं और जो खबरें आ रही हैं ग्रेप वाइन से वो अच्छी नहीं अरविंद केजरीवाल के लिए, बड़ी मतलब सैड करने वाली है। ऐसा मुझे लग रहा है कि नवंबर खत्म होते होते केजरीवाल जी की जो पार्टी है ना आम आदमी, वो निपटने वाली है और आम आदमी पार्टी उसी प्रकार से खत्म होने वाली है जैसे अरविंद केजरीवाल ने अपने भ्रष्टाचार के चलते अपने निजी स्वार्थों के लिए दिल्ली का सरकारी कोष खत्म किया। जैसे इन्होंने सरकारी कोष पर डाका डाला, वैसे ही अब इनकी पार्टी में कोई डाका नहीं डालेगा, पर इनके पार्टी से लोग इनको छोड़ छोड़ कर जाने वाले हैं। भाई इनके जो विधायक हैं और कुछ मंत्री हैं, ऐसी खबर आ रही है, वो कह रहे हैं कि भैया मिस्टर केजरीवाल आपको मुबारक आपकी पार्टी, आपको मुबारक आपकी ये रिमोट कंट्रोल्ड मुख्यमंत्री जिसको आपने सर पे चढ़ा करके रख दिया है, जो अब हम सब पर हुक्म चला रही है, काम धंधा कुछ कर नहीं रहे हो, केवल, केवल भ्रष्टाचार कर रहे हो, झूठ बोल रहे हो, तो अब हमें नहीं रहना बॉस आपके साथ, बहुत हो गया है, बहुत झेल लिया आपको।
और वैसे भी अरविंद केजरीवाल ने एक जगह जाकर के बोल ही दिया था कि मैं तो पचास से ज़्यादा विधायकों का टिकट काट दूँगा। तो वो कह रहे हैं कि कोई हमको पागल कुत्ते ने थोड़ी काटा है कि हम तुम्हारे साथ बैठे रहे हैं यहाँ पे? सगे थोड़ी ना है। भाई तुम्ही ने तो बोला था मंच से कि मेरा कोई रिश्तेदार नहीं है, कोई सगा नहीं है। तो भाई हम भी यही कह रहे हैं कि अरविंद केजरीवाल हमारे सगे नहीं है, बहुत झेल लिया, आप नहीं झेलेंगे। तो मिस्टर मुनीश रायजादा ने बोला कि दो दर्जन लोग भारतीय लिबरल पार्टी के संपर्क में हैं, वो भारतीय लिबरल पार्टी में आना चाहते हैं। और जो ग्रेप वाइन है, उसमें तो बड़े बड़े नाम आ रहे हैं। लोग ये कह रहे हैं कि सौरभ भारद्वाज भी खुश नहीं है मतलब खुश नहीं है वहाँ पर, वो भी बड़े अप्रसन्न है। वैसे ये खबर तो तभी आई थी जब आतिशी मार्लेना को मुख्यमंत्री बनाया था। सौरभ कह रहे हैं कि मैं कोई कम था, मैंने कोई कम प्रेस कॉन्फ्रेंस करी, मैं तो आतिशी से भी बड़ा प्रेस कॉन्फ्रेंस मंत्री हूँ, मुझमें क्या कमी रह गई थी भाई? मेरी सेवा में, मेरी चाटुकारिता में, मेरी चरण वंदना करने में क्या कमी रह गई थी केजरीवाल जी कि मुझे यानी सौरभ भारद्वाज को आपने चीफ मिनिस्टर नहीं बनाया? और बेचारे आपके गोपाल तो बड़े ही परेशान हैं। बात कर रही हूँ गोपाल राय जी की, जो स्टेट कन्वीनर है, संयोजक है आम आदमी पार्टी के दिल्ली के, उनको तो पूछते ही नहीं केजरीवाल, भाभी जी भी नहीं पूछती सुनीता केजरीवाल, उनको तो बस अगेन रबर रबर स्टाम्प बना करके इधर उधर घुमाते रहते हैं। उनसे कोई किसी भी प्रकार की सलाह नहीं ली जाती। जब अरविंद केजरीवाल जेल गए थे तो जो मतलब एकदम रिमोट कंट्रोल लेकर के बैठी हुई थी वो सुनीता केजरीवाल थी, वो एकदम सुपर कन्वीनर थी आम आदमी पार्टी की दिल्ली में, और सुपर सीएम तो थी। कोई भी किसी भी प्रकार की बात करनी हो, कोई संदेश जारी करना हो, मंच साझा करना हो, मंच पर भाषण देना हो, आतिशी मार्लेना के साथ कहीं जाना हो, सोनिया गांधी के बगल में बैठना हो, रोड शोज करने हो, पद यात्रा करनी हो, कुछ भी करना हो, कौन करता था? सुनीता केजरीवाल। अरे आपके प्रदेश अध्यक्ष हैं, आपके मंत्री भी हैं, आपके विधायक भी हैं गोपाल राय, उनसे करवा लेते, उनसे कुछ नहीं करवाया। तो बताते हैं कि ये सब देख करके उनके मन में भी बड़ी कुंठा है, वो भी बड़े सैड हैं। वो कह रहे हैं कि मेरी तपस्या में क्या कमी रह गई थी, मेरी चरण वंदना और चाटुकारिता में क्या कमी रह गई थी भाई, कि मतलब केजरीवाल तो केजरीवाल, अब सुनीता भाभी को भी हमारे सर पर बिठा करके चले गए हो। मतलब परिवारवाद वंशवाद करके तुमने तो हमारी ऐसी तैसी करके रख दी। तो खबर आ रही है कि वो भी खुश नहीं है, खबर आ रही है बड़े सारे जो विधायक हैं वो खुश नहीं है। अब ये जो खबर है उसको धीरे धीरे पता चलेगा कि वो सही है कि गलत है, क्या चल रहा है, क्योंकि अभी तक इनके तीन तो मंत्री छोड़ करके चले गए, तीन मंत्री, और अब विधायकों की और कुछ एकाधे मंत्रियों की खबर उड़ रही है। अब मैं क्या बोलूं, ये तो वही जाने जिनके मन में कहानी चल रही है, पर मेरा तो काम है कि जो सूत्रों के हवाले से बात आ रही है वो मैं आपके बीच में रखूं, क्योंकि मिस्टर कैलाश गहलोत की जो खबर थी वो भी बड़े लंबे समय से निकल करके आ रही थी, खासतौर पर तब से जब से 15 अगस्त को अरविंद केजरीवाल ने जेल से ये इच्छा व्यक्त करी थी कि मेरी प्यारी आतिशी मार्लेना पंद्रह अगस्त के दिन झंडा फहराएँगी दिल्ली के अंदर, ध्वजारोहण वो करेंगी। लेकिन एलजी साहब ने बोला कि नहीं भाई, ये क्यों करेगी, मिस्टर कैलाश गहलोत करेंगे। तो कैलाश गहलोत को बोला एलजी साहब ने, तो इससे मुँह फुला लिया अरविंद केजरीवाल ने, सुनीता केजरीवाल ने और आतिशी मार्लेना तो रोने लग गई पैर जमीन पे पटक पटक के। कहने लगी नहीं मैं नहीं खेलूँगी, मैं नहीं खेलूँगी, मुझे करना था, ये क्यों करेंगे कैलाश गहलोत, मैंने इतनी इतना प्रेस कॉन्फ्रेंस कर करके झूठ बोला, इतना कुछ किया, मेरे को ही ध्वजारोहण करना है, झंडा तो मैं ही फहराऊँगी। लेकिन लिखित में आ गया था एलजी साहब के यहां से। अब यूटी है दिल्ली, भाई लेफ्टिनेंट गवर्नर के पावर्स है, ये उनका अधिकार क्षेत्र है। तो उन्होंने कहा ये झंडारोहण करेंगे तो यही करेंगे, तो कैलाश गहलोत जी ने किया। तो तब से अरविंद केजरीवाल, आतिशी मार्लेना, सुनीता केजरीवाल नाराज, गुस्से में, उनसे उन्होंने मतलब एकदम खुंदक पाल ली मन में। दूसरा मिस्टर कैलाश गहलोत ये बोलते थे कि भाई लड़ाई झगड़े से कुछ नहीं होता है, क्यों लड़ रहे हो एलजी के साथ, मिलकर के काम करो, हमारा एम तो दिल्ली के लिए विकास करने का है, दिल्ली के भले करने का है, तो दिल्ली का भला करते हैं, मिलकर के काम करते हैं। पर उससे अरविंद केजरीवाल को अच्छा नहीं लगा, बुरा लगा, क्योंकि इनकी तो नियति में खोट है ना, ये तो भ्रष्टाचार करने के लिए, अपने ऐशो आराम करने के लिए आ, सरकार में आए हुए हैं। उन्होंने बात भी मैंने अपने लाइव में वैसे ये तमाम चीजें बताई हैं, लेकिन मिस्टर कैलाश गहलोत ने तीन ही चीजें तो बोली थी अपने त्याग पत्र में। एक उन्होंने बोला कि भाई यमुना की सफाई के नाम पर जो आपने झूठ बोला है उसने मुझे बड़ा दुखी किया, यमुना अब और ज्यादा गंदी हो गई है, साफ होना तो भूल जाओ। दूसरा, शीश महल के बारे में बात करी कि इतना बड़ा शीश महल बना दिया, अब तो लोग हम पर डाउट करने लगे कि हम आम लोग हैं या वीवीआईपीज खास लोग हैं, क्योंकि जो शीश महल महल के कहानियां और गोरख धंधे निकल करके आ रहे हैं वो तो बड़े डरावने हैं। और तीसरा उन्होंने बोला कि भाई केंद्र के साथ और एलजी के साथ लड़ने का क्या फायदा है, ऐसे कॉन्फ्लिक्ट करके तो दिल्ली का भला नहीं होगा, हम तो सेवा करने की और भ्रष्टाचार मिटाने की सोच से आए थे, लेकिन ऐसा करेंगे तो कुछ नहीं होगा। तो बस मुंह फुला लिया, उनके फंड वंड रोक दिए जो वो काम करना चाहते थे विकास के, उनको बोला फंड्स नहीं है। तो भाई जो व्यक्ति काम करना चाहता है वो कितने दिन रुकेगा, वो चले गए। और इसी कारण, क्योंकि काम नहीं किया करने दिया जा रहा है, केवल और केवल भ्रष्टाचार करने के लिए बोला जा रहा है, गलतियों पर पर्दा डालने के लिए बोला जा रहा है, तो भाई बड़े लोग कह रहे हैं बहुत हो गया बॉस, तुम झेलो, अब हम जा रहे हैं। तो केजरीवाल जी की लुटिया ना डूबती हुई दिखाई दे रही है मुझे, सपाचट होने वाले हैं ये दिल्ली में। तो खैर मैंने तो आपको बता दिए फैक्ट्स, आप लोग अपना पॉइंट ऑफ व्यू मुझ तक पहुंचाइएगा। इस वीडियो के लिए इतना ही, फिर से मिलूंगी, जय हिंद।